हैं तो आज की ग्लास में एक नहां टोबिक शुरू कर रहें जिसका नाम है time speed and distance time speed and distance से में शुरू करते हैं और देखते हैं कि time speed and distance में क्या क्या concept है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं ठीक है Time, Speed and Distance Heading लगा लीजिए आप Time Speed and Distance बहुत अच्छा चेप्टर है बहुत आसान चेप्टर है जैसे Time के माहिने क्या होते है Time का मतलब होता है Time का मतलब है जो कि मेरा भी बहुत अच्छा चल रहा है और मैं यह उम्मीद करता हूँ कि जिस आप से मैं आपकी मदद कर रहा हूँ आपका भी बहुत अच्छा चलेगा Time मतलब वक्ट समय है Speed मतलब चाल चाल की अभी अगर बात करें तो मेरी सवाल करने की बहुत जादा है आपकी थोड़ी कम है लेकिन कुछ दूना में मेरे बराबर आ जाएगी distance की बात करें दूरी दूरी हम जिंदकी पर चलते ही रहेंगे जैसे जैसे बड़ापा आएगा गॉंटू काम नहीं करेंगे जाद नहीं जल पाएगे ठीक है तो ये दूरी है इसके बाद अगर हम बात करें इस चेप्टर में क्या क्या concept है क्या क्या नहीं है इस चीज़ को देखते है सबसे पहले आप लिख लीजिए बटा देते हैं इसको सबसे पहले जो काम की बात है वो क्या है कि definition क्या है इस्पीड की definition क्या है पूरा का पुरा चैप्टर एक definition और तीन concept के depend है ठीक है पूरा chapter क्या क्या कि स्पीड की बात करते हैं वे इस्पीड क्या है इस्पीड है इस्पीड है डिस्टेंस आपको लग रहा होगा या ऐसे definition क्यों बता रहें लेकिन पूरा topic इसी पर depend है जब तक हम किसी जीच की core को नहीं जाने है तब तक हम आगे नहीं बढ़ सकते तो डिस्टेंस travel in unit time मतलब एक आँख समय में चलीगी दूरी को हम इस्पीड कहते हैं जैसे एक घंडे में चली दूरी चली दूरी दूसरा एक मिनट में चली दूरी एक second में चली दूरी को हम इस्पीड कहते हैं जैसे कोई अगर मुझे कहते हैं कि एक आदमी पांच घंडे में 300 किलो मेटर गया एक आदमी पांच घंडे में 300 किलो मेटर गया इस बात का मतलब है कि भी वो एक घंडे में 305, 60 km गया तो यह 60 km परावर aloud, कोई अगर मुझे कहता है कि 100 seconds में 100 seconds में 600 m गया तो एक seconds में कितना जाएगा 6 m जाएगा 6 m पर सेकिन उसकी mayor nào 하루! तो one second में कितना जाएगा यह हमने जाना कि पर शकिन उसकीर क्यं होती है आपने दो एक्जांपल में देखा कि एक बार मीटर पर सेकंड थी और एक बार किलो मीटर पर आवर थी तो यूनिट स्पीड की क्या रहेगी या तो किलो मीटर पर आवर या मीटर पर सेकंड तो आप देखेंगे कि एक किलो मीटर पर आवर को अगर हम चेंज करें इसका मतलब है कि एक किलो मीटर का मतलब एक हजार मीटर एक हजार मीटर एक आवर का मतलब करा रहा कि वह इस्टेंस और टाइम दिया स्पीड पूछी स्पीड टाइम दिया डिश्टेंस पूछी या केवल किलो मेटर पर आवर दिया यह 54 उसको चेंज करा रहे है मीटर पर सेकिन में ऐसे बेसिक सवाल कराने का कोई परपश नहीं है या ठीक है चलिए आगे बढ़ते अब हेडिंग लगा लगा लेजे concept 1 time speed and distance का concept 1 क्या है ठीक है आगे बढ़ते हैं मिटा रहे हैं इसको time speed and distance का concept 1 क्या है concept number 1 ठीक है तो time speed and distance का concept 1 यह है देखो पूरी time speed and distance की अगर मैं बात करूँ तो पूरी time speed and distance में या तो किसी भी सवाल में distance सेम होगी या किसी सवाल में time सेम होगा और कोई बहुत rare सवाल आएगा जिसमें speed सेम होगी ठीक है तो पहला concept हमारा यहीं कि भी time सेम है अब आप सोचो कि इसका मतलब क्या है time सेम है मैं बताता हूं इसका मतलब कि ताइम सेम है, यानि कि मीटिंग टाइम अल्वेज सेम होता है मिलन का समय हमेशा एक्वल होता है मीटिंग टाइम अल्वेज सेम मीटिंग टाइम हमेशा एक्वल होता है, बराबर होता है कैसे होता है, देखो मैं बताता हूँ आपको जैसे एक बंदा यहां से चल रहा है कोई 10 बज़े चल रहा है एक बंदा A से 10 बज़े चल रहा है दूसरा बंदा भी 20 से 10 बज़े चल रहा है और मान लेते हैं कि यह रास्ते में कहीं पर मिलेंगे और यहां पर एक बज़ रहा है एक बज़े की बात है अब आप मुझे बताईए कि पहले वाले बंदे ने कितना चला? तीन गुंटे चला? दूसरे वाले बंदे ने कितना चला? तीन गुंटे चला, दौनोंने एक कॉल टाइम चला ये नहीं चला? जब भी कोई दो बंदे मिलते हैं, चाहे तो वो towards each other हो, चाहें, moving in same direction हूँ, time हमेशा same होता है, अगर time same हुआ, तब क्या होगा, देखो आप, अगर time same हुआ, माले थे एक बंदा, A से चला, और उसने distance चलिए D1, और उसकी speed है S1 और time उसने लिया एक दे, एक बंदा B से चला था, और यहाँ पर इसको मिला है, distance D2 चलिए, distance अलग-अ हो सकती है, आप खुछ मुझे बताओ, distance अलग-अलग हो सकते हो सकता है, मैं यहाँ से चला, आगरा पर हम मिले, एक बंदा लखनों से चला, तो भी हम आगरा पर मिले, हो सकता है, लखनों वाले ने ज्यादा distance travel की हो, क्योंकि उसकी speed जादा हो सकती है, जिसकी speed जादा इहां पर लिख लेते हैं एक साथी, डी टु बराबर, एसटो इंटु टी, अगर मैं दोनों को divide कर दो, तो टी से टी कर जाएगा, यानि कि डी 1 अपॉन दी 2, बराबर होगा, एस वन अपॉन दी 2, वराबर होगा, एस वन अपॉन एसटो, आपने ये देखा कि अगर time same है, तो distance का ratio speed के एकक्वल होता है इस बात को अब अलग से लिख लीजिए यहाँ पे लिख लीजिए अगर time same है तो distance का ratio distance का ratio time के ratio के distance का ratio speed के ratio के equal होगा या बराबर होगा एक ही बात है ठीक है time जब same होगा तो distance का ratio इसके ratio के एकवल होगा ठीक है के लिए इतनी सी बात आगे बढ़ते हैं देखो इस पर सवाल कैसे कैसे आएंगे हम कैसे concept का सवालों के अंदर ही उच कर सकते हैं मैं दो सवाल पहले normal से ले रहूँ फिर हम और सवाल बढ़ाएंगे पूरे इस concept को बहुत अच्छे से समझेंगे में डादा भी ठीक है आगे बढ़ते हैं सवाल number 1 मैं बहुत छोड़ा सा सवाल लिख रहा हूँ आगे आने वले time में हमें ऐसा edit करेंगे कि हमें सवाल लिखने की जरुत नहीं पड़ेगी लेकिन आज की session में मैं सवाल लिख रहा हूँ आप समझेंगे ठीक है क्या सवाल रवे सवाल है हिंदी में में बोल दूँगा इंग्लिश में लिखा हूँ A policeman A policeman saw a thief at a distance of 200 meter and start to change it इसका मतलब है कि एक पुलिस वाला एक चोर को 200 meter की दोरी से देखता है और उसका पीछा करना सुरू कर देता है ठीक है speed of police बनों के speed दे रखे हुए speed of police and thief are 12 km परावर and 10 km परावर दोनों की जो speed है police और तोर की 12 km पर ती घंटा है 10 km पर ती घंटा है police की obvious सी बात है जादा होगी तभी वो उसको पकड़ पाएगा खीक है तो आपको बताना है find the distance find the distance travel find the distance travel by thief before arresting पकड़े जाने से पहले चोर कितनी दूरी दोड़ चुका हो अब हम क्या करते है यार हम relative speed निकालते है बारे और दसका gap लेते हैं दो किलोमेटर पर ती घंटा आ जाता है दोसों को भाग करते हैं ठीक है तो मैं यही बता रहा था कि हम इन सवाला में क्या करते हैं कि हम unit के पीशे बढ़े रहते हैं दोसों मिटर की दूरी माले दें कि यहां इसने इसको पकड़ लिया यहां पर जाते हैं आप मुझे बताओ दोनों ने इक साथ भागना शरू किया था एक साथ यह इसको मिलेगा तो टाइम सेम होगा अगर टाइम सेम है अभी हमने बढ़ा कि अगर टाइम सेम होगा तो distance by police distance by थी बराबर होगा speed by police, speed by थी equal होगा, दोनों की speed कितनी इसकी speed बार है, इसकी speed दस अब आप खुद मुझे देखके बताओ कि इससे कितनी दूरी ज़्यादा चल रहा है ये से दूरी ज़्यादा चल रहा है, दो सवाल में कितना दिया हुआ है, 200 यानि दो को 200 बनाना है क्या करना है, बस दो जिरो चुपका नहीं, इदर भी चुपका दीजिए, और इदर भी चुपका दीजिए इसका मतलब चोर कितनी दूरी चलेगा 1000 मिटर, ये कितनी दूरी चलेगा 200 मिटर, बहुत आसा नहीं से अगर आपको यहां पर टाइम ही पूछ लिए तब भी कोई बड़ी बात नहीं है यह एक किलो मीटर चल रहा है और इसकी है श्पीड है दस किलो मीटर यानि कि एक बटा दस छे मिनट का टाइम लगाएगा इसको पकड़ने में टाइम भी निकाल सकते हैं यही सवाल एक तरीक ग्राबरियू ही दूरी से देखा ऑपुलेश वह सुए, चार ऑन गिलूमेटर चोंटीस मिंट में दाप चर तबोर चकते है, तो इसने ही पुछाइए कि पकड़ जाने से पहले चोर कितनी दूरी दाँट मोल्थ चूर होगाकि तो अब आप तेखेंगे हैं यहां पर कि ख स्पिट लगाना बहुत मुश्किल काम है अभी हमने जो कंसेट पढ़ा हमने क्या कंसेट पढ़ा कि अगर टाइम सेम होगा तो डिस्टेंस का रिश्यों स्पिट के बराबर होगा अब यहां पर टाइम कैसे सेम है जैसे यह पुलिस है और यह चोर थी दोनों के भीच की दोरी साथ सो मीटर है अब माल लेते कहीं यहां जाके इसने इसको पकड़ा होगा तो दोनों ने एक साथ भागना शुरू किया था और दोनों एक साथ मिले होंगे यानि कि टाइम सेम है और अगर टाइम सेम है तो डिस्टेंस भाई पुलिस और डिस्टेंस भाई थी बराबर इसकी स्पीड है यह कितनी देर में दोड़ता है 4.7 km 41 मिन्ट में दोड़ता है अब आप देखेंगे कि यूनिट से कोई मतलब नहीं रहा क्यों नहीं रहा क्योंकि डारेक्ट 4.7 km से 4.7 km कट गया निकि रेश्यो आ गया 41 by 34 ratio दिख रहा है यहां तक clear है ठीक है तो अगर यह 41 by 34 ratio distance का आगया मैं यह क्या सकता हूं कि इसमें distance चलिए 41 इसमें 34 चलिए कितने ज़्यादा चल रहा है इस से 700 ज़्यादा चल रहा है और यहां पर 7 ज़्यादा चल रहा है तो इस तरीके के चोर सिपाई के सवाल में तो हमें एक concept यूज करना ही करना है और हम किस तरीके से इस concept का यूज कर सकते हैं और सवाल देखते हैं सवाल नमर तीन लिखिए मिटा रहा हूंने इसको यह सारे concept अगर आ जाएंगे distance between A and B is 60 km सवाल में यह दिया हूए कि A और B के बीच की दूरी 60 km है 2 persons 2 persons P and Q 2 persons P and Q start from A with the speed 2 persons P and Q start from A simultaneously for B इसका मतलब है कि 2 बंदे P और Q एक साथ निकलते हैं B के लिए A से speed of P speed of P is 4 km per hour less than speed of Q इसका मतलब है कि जो P की चाल है वो Q से 4 km पते घंडा कम है तो आप मुझे खुछ बताओ कि अगर P की चाल कम है और Q की जादा है तो Q पहले पहुंचेगा तो यह एले खनाईकी Q रिए कि जादका यूक्के करीश्ट at B Q रिए करीश्ट at B and return immediately and meet me from the distance 12 km from B find the speed of both person दोनों परसन की speed पूछ रहा है find the speed of both P and Q पहले सवाल सब्सक्राइब सवाल यह था है कि A और B के बीच की दूरी 7 km है दो बंदें P और Q एक साथ निकलते है A से B के लिए क्योंकि P की चाल 4 km पर दी घंटा है Q से इसलिए Q पहले पहुंच जाता है और बापस लोटता है और P को 20 से 12 km की दूरी पर मिलता है तो दोनों की speed पूछ रहा है देखो कितना असान सवाल है अगर हम यह concept इसमें लगाएं तो कुछ नहीं करना आप सवाल नोट कर लिजेगा देखें क्या concept लगाना है जो भी हमने बढ़ा जैसे यह A और B है यह point A है और यह B है दोनों के बीच की दूरी कितनी है साथ किलो मेटर distance है सिक्स्टी किलो मेटर दोनों एक साथ चले थे और एक साथ मिल रहे है यानि के time same है जिकना time P न यहां तक महुचने में लिया है उतना है time Q न यहां तक महुचने में लिया होगा और यह distance दो रखिये 12 किलो मेटर अगर time same है P न कितना चल दिया होगा 48 किलो मेटर रही हई कियों ने कितनी डिस्टेंश चलिए सेवंटीटू किलमीटर तुई एक और चीज आप यहां पर ध्यान दो अगर यह साथ किल में नहीं भी होता जिये मिल में होता फर्मी में होता किसी में भी होता यह तो भी हम आपसान निकाल सकते थे क्यों क्योंकि यूनिट से यूनिट एक कि एगर चार है तो दो की कितनी उगिए Seven कि दूर घृए कितनी हो जई कि वारे कि दौनों की सपीड निकल आइज देख सकते ह Nearly और हाथ मौखीख झौन को कर सकता था कैसे मुझे बहुद बढ़ा जले आ उसने बारे पर मिला इसका मतला 48 चलिए उसने 60 बारे 72 चलिए तो दो तीन का रेशियो है एक कम है एक चार के बराबर है दो आठ के तीन बारे के आप देखेंगे कल को ऐसा भी हो सकता है कि सवाल में ये बारे पूछले कितनी दोरी पर मिले थे तो हमें दोलों की स्पीड आया हुए पेपर में सिने क्वेस्टन नम्बर चार इस तेंस बिदीन एंड बी नैंटी सिक्स किलोमेटर तू पर्सन पी अंड क्यू हैविंग स्पीड पचास किलोमेटर पर आब है और सतर किलोमेटर पर आब है स्टार्ट फ्रॉम ए श्टार्ट फ्रॉम ए श्टार्ट फ्रॉम ए टू बी सैमल्टिनेंस में एक साथ दौर्वन्दे श्टार्ट करते हैं, एक पचास की स्पीड से, एक सतर की स्पीड से, अब जो Q है, वो पहले पहुंच जाएगा, तो Q reached at B, and return immediately, and return immediately, बापस लोट का है, and meet P at a distance x kilometer from B. Find x, आप की बार सवाल उल्टा बूच लिया, कि बहुए सवाल क्या है, उल्टा बूच ले कि A और B के बीश की दूरी 96 है, इनकी इस फिर कितनी है, 5 और 7, तो अब यह कराएगी, यह कितनी दूरी मिलेगा, यह बताना है, ठीक है, अब देखो इस सवाल में इस 6 को कैसे apply फिर से A भी बना लेते हैं, A और B के बीश के दूरी कितनी है, 96 किलो मिलेटर है, ठीक है, P यहां से चल रहा है, और Q यहां पे इसको आके मिल रहा है, और यह दूरी X है, इसी के बारे में पूछ है, ठीक है, नहीं पर देखा है, C देखा है, कि C पे मिलते हैं, तो fine, B, C बत बराबर होगा speed of 3, speed of Q, यानि कि यह 50 और यह 70 है, तो ratio आगया 5 बटे 7 का, मतलब कि पीने कितनी चली है, 5, क्यों ने कितनी चली है, 7, तो तुम मुझे बताओ कि यहां तक पीने 5 चली होगी, और total 7 चली है, तो यह कितनी है, एक जाने में, और एक आने में, तबी तो 7 बेट होगा 6 की value 96 है, तो इस एक की कितनी हो जाइए, 16 किलोमेटर, यही सवाल का उतर है, कि वो कहां पे मिले होगे, 16 किलोमेटर का मिले होगे, ऐसे बहुत सारे सवाल हैं, जिसमें हम इन concept का यूज कर सकते हैं, और दो सवाल देखते हैं, उससे आपको और यह बात clear होगी, ठीक ह आगे बढ़ें, मिटा दें इसको, मिटा दें, दो सवाल से आप इस concept को समझ जाएंगे, इस concept के basic को समझ जाएंगे, उसके बाद हम सवाल और भी करेंगे, लेकिन मैं चाहता हूँ कि पहले कि 3-4 concept हैं, उनको आप समझ जाओ, 4-5-5 example के जिरू, फिर हम बहुत सारे सवाल mix बनाके करें, जिसमें एक सवाल में हो सकते हैं, दो concept लगें, ठीक है, बात आर ये ना समझ, अच्छा लग रहा है, ठीक है, चलो, आगे बढ़ता है, एक सवाल लिखनी जाएंगे, question number ये हमारा 5 हो जाएगा, A person can travel a certain distance in 30 hours, एक आदमी एक निश्य दूरी को 30 गंडे में चलता है, if yadi, he decrease his speed by 1 by 15, I was अवाले से सी में, then he would cover 10 km less in same time, find the speed of that person, of that person, तो मैंने इसी बात बताई भी कि एक आदमी है, जो एक निश्य दूरी को 30 गंडे में चलता है, अगर वो अपनी speed को 1 बटा 15 से घटा दे, तो वो उतनी ही समय में 10 km कम चल पाएगा, तो को कितनी आसन से बात है, कि सवाल में खुद ही बोल दिया, कि same time, same time, same जगय अगले हो दिन, याद है ना गाना, बहुत पंजाबी, सौंग है एक बहुत फेमस, तो same time है, अगर same time है, इसका मतलब कि distance का ratio बराबर होगा, speed ratio, दोनों का ratio एककल होगा, तो आप बताओ, speed के बारे में इसने क्या बोले, इसने बोले, इस पिर एक बटा 15 कम कर दी, यानि 15 पर एक कम कर दी, कितनी होगी 15 से 14, तो distance भी क्या होगी, 15 से 14 हो जाएगी, कितनी कम चल रहे हैं, एक, सवाल में बोल रहे हैं कि एक नहीं, 10 कम चल रहे हैं, यानि एक की बेलू 10 है, तो एक जीरो चुपका देंगे बिस, मतलब नर्मली ये आदमी 500 कम चलता था, कितने गंटे में, 30 कम अगर एक इंसान 30 कम चल रहे हैं, तो एक गंटे में कितना चलेगा, 5 कम, यही उसकी speed है, एक गंटे में चली की दूरी को speed कहते हैं, बोलो बात आई नहीं समझ, सवाल में खुद दिया होगा था, कि भी time सेम है, हमने का time सेम है, तो distance का ratio, speed के बराबर होगा, तो 15 बटा 14, तो distance भी कितनी होगी, 15 बटा 14, 8 कम, एक की रहे लू 10, 15 की डेड़ सो 140, तो 30 गंटे में डेड़ सो चलेगा, एक गंटे में कितना चले राधा एंट श्याम, राधा एंट श्याम, बिद्धा स्पीट, 15 किलो मेटर पर आवर, और 21 किलो मेटर पर आवर, start to meet each other, एक दूसरे से मिलने के लिए, ये राधा की इस पर 15 किलो मेटर पर आवर पर आवर, श्याम की 21 किलो मेटर पर आवर, ठीक है, 500 मेटर मोर, 500 मेटर मोर, देन राधा, वैसे राधा नहीं आए, क्योंकि राधा से जाता नहीं चला, ये इंगलिश का सवाल है, than that of राधा, इसका मतलब है, जितना राधा नहीं चलिए, उससे श्याम, जादा चलता है, और ये पूछ रहा है, find the distance, find the distance, बिडवी, राधा न श्याम, होम कर लीजे, मतलब इनके घरों के बीच की दूरी पूछ रहा है, क्यों, क्योंकि इनके दिलों के बीच की दूरी तो जीरो है, राधा और श्याम की, सवाल यह था कि इनके दूरों के बीच की दूरी पूछ रहा है, तो कैसे निकलेगी इनके घरों के बीच की दूरी, देखो, ये राधा और ये श्याम, इनकी चाल 21 क्लो मीटर परावर है, इनकी चाल 15 क्लो मीटर परावर है, माल ये यहांपे यह कहीं मिलते हैं, ठीक है, तो अगर ये यहांपे मिलने हैं, तो मिलने का टाइम सेम होगा, ब बहुंट डिश्टेंस भाई श्याम, क्या होगा इस्पीड ओफ राधा, बटे इस्पीड ओफ श्याम, तो राधा की कितनी है, पंदर है, इसकी एक्टीस, यह कितनी ज्यादा चल रहा झाल रहा है, और छे की वैलू शवाल में 500 मीटर दि रखे, हम से क्या पूछ रहा है, टो क्योंकि कैल्कुलेशन अच्छी होगी तब ही आप जल्दी सवाल कर पाऊगे यह नहीं कि हमने इसको कार दिया तीन को लिए पंग रहें तीन सत्य के जरुवत ही नहीं है तो आज की किलास में हमने यह सीखा कि time speed and distance का जो पहला concept है जिसमे time same होगा उस तरीके पर कितने सवाल बन सकते हैं उस approach को हम किस तरीके से जूज कर सकते हैं पूरे time speed and distance में एक तो speed की definition उसके बाद यह 3 concept जिसमें एक में distance same और time same 99% सवाल तो इसी में कबर हो जाएंगे उसके बाद 1% सवाल जिसमें speed same होगी उसके एक concept और बच्टा है बहुत खूबसूरत concept है राधा concept ठीक है वो राधा concept ही हम पढ़ेंगे जल्दी और एक time and work की video लगवाग upload हो चुकी है उसे आप देखिएगा एक concept मैंने उसमें दिया है और दीरे-दीरे करके हम सारी चीज़ें सीखेंगे आप मेरे साथ बने रहिए औ इन सारे concept को सीखिए एपलाई करिए इसी तरह हम मिलते रहेंगे इसी उत्सायों में के साथ और आप दो या तीन दिन बाद दिवाली सेलिवेट करेंगे तो दिवाली सेलिवेट करिए हैपी दिवाली डूल अफ यू बाए बाए टेक क्यार